ज्योतिष के इतिहास में ऐसा मेरी नॉलेज में तो पहली बार होने जा रहा है, क्योंकि मैं बहुत पीछे तक गया और मैंने देखा तो मेरे को नवपंचम राजयोग भी बहुत मिले, समसप्तक योग भी काफ़ी मिले, राजयोग भी मिले, पर इस तरीके के नहीं मिले जो अभी ज्योतिष के इतिहास में बन रहे हैं। और ये बन रहे हैं 24 तारीख की रात से। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इस बात को मैं स्पष्ट करूँगा अभी वीडियो के अंदर। अगर मान लीजिए छः सात लोग एक दूसरे के संपर्क में रहें, दृष्टि से रहें या साथ में बैठ करके रहें, एक ही दूसरे की नज़र में रहें, तो उसका जो प्रभाव होता है वो दोस्तों फिर दो ही प्रकार का बनता है, जैसे सबका बनता है, अच्छा या बुरा। पर बारह राशियों में से पांच ऐसी राशि हैं जिनके वारे न्यारे होंगे, पांच ऐसी हैं जिनके लिए धन की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, पांच राशि ऐसी हैं जो मैंने स्पेशल नोट करी हैं आज की इस वीडियो के लिए। ये मैं अभी आपको चर्चा के दौरान बताऊंगा। बहुत सारे जातकों के मेरे पास परेशान होते आ, आ, होते हैं, कॉल करते हैं और ये क्वेश्चन रेज करते हैं कि हमारे साथ ऐसा क्यों होता है, हमारा ये समय जो है ये क्यों नहीं बदल रहा, हमारी क्यों इतनी तपस्या हो रही है। तो मैं उनसे सबसे यही कहना चाहता हूँ कि आप वक्त से हारिए मत, आप वक्त को भी बदल सकते हैं, क्योंकि वक्त स्वयं स्थिर नहीं है, चलायमान है। जैसे हर समय ये चलता रहता है, आगे बढ़ता रहता है। इसलिए मैं आप सबसे एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि वक्त तो कितना ही परेशान कर ले, लेकिन ये बात हमेशा याद रखना कि किसी ना किसी मोड़ पर हम तुझे भी बदल देंगे। अगर आप हिम्मत नहीं हारते, धैर्य नहीं खोते खोते तो आप निश्चित तौर से समय को भी मात दे देंगे। ये एक यथार्थ सत्य है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ पाना चाहते हो तो तरीके बदल दो। जैसे ही आप तरीके बदल दोगे तो आपके लिए बहुत बड़े परिवर्तन शुभ रूप में प्राप्त होने शुरू हो जाएंगे। लाइफ को कभी भी एक ट्रैक पर लेके मत चलो, ट्रैक हमेशा बदलते रहिए। दोस्तों स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आप सभी दर्शकों का, नमस्कार करता हूं हमारे YouTube चैनल पर। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब आपको बताता हूं कि देखिए इस समय जिस तारीख के लिए वीडियो बनाई है, 24 तारीख रात से, क्या सबसे बड़ा परिवर्तन होगा। तो पहली बात तो ये है कि शुक्र ग्रह नीच के हो जाएंगे और ये कन्या राशि में होंगे। तो कन्या में तीन ग्रहों का प्रभाव आ जाएगा, एक शुक्र का, सूर्य का और बुध का। अब इसके अलावा जस्ट दस नंबर राशि में यानी कि मकर में, इसमें बैठे हैं शनि, तो कन्या राशि से और मकर राशि पड़ती है पांचवी, जैसे कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर। अब मकर राशि में शनि हो गए और वृषभ राशि में बैठे हैं मंगल ग्रह, तो मकर राशि से वृषभ राशि पड़ती है पांचवी, मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष, राइट। ऐसे ही मंगल जिस राशि वृषभ में बैठे हैं वहां से पांचवी राशि पड़ती है कन्या, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह और कन्या, यानी कि पांचवी पड़ गई। तो इसका यह मतलब हुआ कि पांच ग्रह एक दूसरे से नव पंचम हो गए। और ज्योतिष शास्त्र में पंचम भाव होता है एजुकेशन का, उन्नति का, प्रबंधन कला का, नीति का, वाक शक्ति का, अकस्मात धन लाभ का, उत्तम विद्या का, आपके यश का, आपके रिसर्च का। और नवम भाव होता है भाग्य का, धर्म का, कर्म का, पौत्र का, पुत्र के सुख का, पिता के सुख का, विदेश का, कार्य सिद्धि का। इसका मतलब ये पांच ग्रहों का एक तो आपस में नवपंचम राजयोग बन गया, तो डबल नवपंचम बना, एक शनि का मंगल का बना और दूसरा मंगल का, सूर्य का, चंद्र का और शुक्र का बना, और तीसरा नवपंचम बना सूर्य, चंद्र, शुक्र और शनि का। तो तीन नवपंचम राजयोग बन गए। हमने थंबनेल में इसीलिए लिखा है कि ये तीन नवपंचम राजयोग। अब इसके अलावा दो बन गए महापुरुष राजयोग। कन्या राशि में बुध नाम का राजयोग बुध ने बनाया हुआ है और मीन राशि में गुरु ने बनाया हुआ है हंस नाम का महापुरुष राजयोग। तो दो ये राजयोग बन गए। और इसके अलावा एक बन गया नीचभंग राजयोग, क्योंकि शुक्र कन्या राशि में 24 सितंबर सितंबर की रात को नीच हो जाएंगे कन्या में, तो बुध कन्या राशि में बैठे हैं तो शुक्र के नीच नीचभंग राजयोग बना देंगे। और एक बन गया है समसप्तक योग कि सूर्य, शुक्र और बुध इधर हैं और जस्ट सामने इधर हैं गुरु, तो एक दूसरे को सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं। दोस्तों इतना एक्सप्लेन आपको एक भी वीडियो नहीं मिल सकती, मैं पूरे चैलेंज के साथ में कह सकता हूं। मेरी वीडियो रिलीज होने के बाद मिल जाए तो बात अलग है, मेरी वीडियो से पहले नहीं मिल सकती, वीडियो वीडियो रिलीज की डेट देख लेना। अब बात करता हूं कि कौन सी वो पांच राशियां हैं जिनको बेनिफिट मिलेगा। तो सर्वप्रथम नंबर पर वृषभ राशि की ही बात करना चाहूंगा। जितने भी जातक इस समय मुझे वृषभ के सुन रहे हैं, आपके लिए यह जो ज्योतिष में पहली बार इस प्रकार का राजयोग बन रहा है, ये पैसे के लिए बहुत अच्छा है, मान सम्मान के लिए बहुत अच्छा है, रिसर्च के लिए अच्छा है, अकस्मात धन लाभ के लिए अच्छा है, भाग्य के लिए अच्छा है, जॉब में नए अवसर ऑफर लेटर के लिए बहुत अच्छा है और उत्तम विद्या और बड़े पद पर बैठने के लिए बहुत अच्छा है।
बहुत ही सुंदर है। मतलब ऐसे समझ लीजिए जो मैंने अभी डिस्क्राइब किया स्टार्टिंग में कि पंचम भाव और नवम भाव जिस चीज़ का होता है उसका तो बेनिफिट होगा ही होगा, और साथ में दाम्पत्य जीवन भी अच्छा होगा। वृषभ राशि वालों, आपकी राशि पहले नंबर पर है। इसके बाद बात करूंगा मैं आपसे कन्या राशि के बारे में। आपके लिए भी बहुत अच्छे अवसर बनेंगे क्योंकि स्वयं आपकी राशि के अंदर सूर्य, बुध और शुक्र बैठे हैं, बहुत जबरदस्त बैठे हैं। यहां पर वो दो राजयोग बन जाएंगे, बुध का एक भद्र राजयोग और सामने गुरु का हंस राजयोग, और फिर जो बाकी के मैंने तीन राजयोग एक्सप्लेन किए हैं, नव पंचम, सम सप्तक, ये सब भी इसमें एप्लीकेबल हो जाएंगे, नीच भंग राजयोग भी एप्लीकेबल हो जाएगा। तो आपके लिए भी वो सब चीज़ें एप्लीकेबल हो जाएंगी जो कि भाग्य के लिए, धन के लिए है, प्रॉपर्टी के लिए है, प्रॉपर्टी से संबंधित डिस्प्यूट को दूर करने के लिए। और बताइए नवरात्रों के समय पर यह योग बन रहा है, कितनी बड़ी बात है। इसका मतलब विशेष कार्य आपका सिद्ध होगा और आपकी ख्याति बहुत ज़बरदस्त बढ़ेगी, ये मैं आपसे कह देना चाहता हूँ। लोग स्वतः आपकी ओर आकर्षित होंगे और स्वयं आपके इर्द गिर्द आकर के खड़े हो जाएंगे। जो लोग आपसे दूरी बना करके बैठे हुए थे वो आपके संपर्क में आएंगे और विशेष लाभ मिलेगा धन के रूप में। तो ये रही अभी कन्या राशि की बात। जो पहली मैंने राशि बात करी वृषभ, वो एक्सीलेंट श्रेणी की है, दूसरी कन्या वो एक्सीलेंट श्रेणी की है। अब जिस तीसरी राशि की मैं बात करूंगा ये रहेगी बेस्ट, मतलब एक्सीलेंट से थोड़ी सी नीचे रहेगी, पर ये भी बहुत ही ज़बरदस्त दिखाई देती है और इस राशि का नाम रहेगा धनु। धनु के जातकों को आपका जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अनुसार आपके केंद्र में भद्र राजयोग, हंस राजयोग प्रॉपर्टी पे बनेगा, कर्म पे बनेगा, प्रमोशन ट्रांसफ़र के घर पे बनेगा। तो ट्रांसफ़र, प्रमोशन इत्यादि के लिए ये समय बहुत अच्छा रहेगा, जो 25 तारीख से जिसका प्रभाव आगे देखने को मिलेगा और लगभग 17-18 अक्टूबर तक देखने को मिलेगा। बहुत ही बेहतरीन है। मतलब आप जिस अपनी जॉब से रिलेटेड विशेष कार्य को कर सकते हैं इस टाइम पीरियड में, प्रॉपर्टी से रिलेटेड कर सकते हैं, पॉलिटिक्स के दृष्टिकोण से कर सकते हैं। अगर राजनीति के में कोई विशेष उथल पुथल देखने को मिलेगी और ओवरऑल देखने को मिलेगी, ऐसा योग दिखाई देता है। और साथ में धन की जो स्थिति है वो मजबूत होगी, क्योंकि धन के घर में शनि महाराज बहुत पॉजिटिव सिनेरियो में यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसलिए कहा जा सकता है कि धनु बिल्कुल पॉजिटिव 100% है, ऐसा मैं आपसे कह सकता हूँ। इसके बाद मकर राशि की यदि हम बात करें, यानी कि इसके बाद ये मकर आ जाती है और ये भी एक एक्सीलेंट श्रेणी में है, तो इसलिए गुड न्यूज़ तो आपके लिए हो गई मकर वालों कि आपके इस राशि में एक शश नाम का महापुरुष राजयोग बना हुआ है और आपके लिए शुक्र ने एक और एक्स्ट्रा योग बना दिया जो थंबनेल में नहीं लिखा, और वो है केंद्र त्रिकोण राजयोग। भाग्य स्थान पर शुक्र का नीच भंग राजयोग, बुध सूर्य का बुधादित्य राजयोग और यहाँ पर मंगल का बुद्धि पर बैठना, शनि के साथ नव पंचम, मतलब आप बहुत बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट में मुझे दिखाई दे रहे हैं, ये मैं आपसे कह सकता हूँ।
इसके बाद नेक्स्ट राशि रहेगी और उसका नाम है मीन। मीन के दर्शकों, आपके लिए भी जो परिस्थितियां बहुत ही अच्छी और पॉजिटिव नज़र आ रही हैं। आपकी स्वयं राशि में देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं, ये एक हंस राजयोग बना के बैठे हैं। बुध का भद्र राजयोग है, शनि के साथ नवपंचम राजयोग। एक तरीके से मतलब ओवरऑल इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं तो जो मीन राशि है वो बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट में दिखाई पड़ती है। कार्य सिद्धि का बहुत सुंदर और एक प्रबल योग आपकी राशि के अंदर बन रहा है, आपके भी वारे न्यारे होंगे। दोस्तों, ये है आज की स्पेशल वीडियो। अगर आप बॉम्बे में Kundli बनवाने के लिए, दिखाने के लिए मुझे मिलना चाहते हैं तो 24 से 28 तारीख तक मिल सकते हैं। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में आपके बीच में उपस्थित होऊंगा। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आप सबके लिए खुशखबरी। ज्योतिष आचार्य Manvender Rawat जी अब सितंबर के महीने में आपके शहर में रहेंगे। 20 सितंबर पानीपत, 21 सितंबर अंबाला, 22 सितंबर चंडीगढ़, 24 से 28 सितंबर तक मुंबई में रहेंगे। Kundli दिखाने के लिए संपर्क करें nine eight double nine triple eight four double three seven zero double one eight zero five four six one. नमस्कार।